स्यास्ट में तेहल का साविक सदर आसिपली जड़दारी मेगा मनी लॉंडरिंग स्केंडल में गिरिफतार इस्लामबाद हाई कोट से साविक सदर की जमानत मुस्तरत अदालत की इजाज़त के बाद मैप टीम की जड़दारी हाउस आमर परियाल तालपूर्ट के वारेंड ना होने के बाइट हिरास्त में ना लिया चा सका आसिप जरदारी की नैप टीम के साथ रवानगी बिलावल भुटो ने मुस्कुरा कर आसिफा ने गले लगा कर वालिद को रुखसत किया साबिक सदर का रवानगी के वक्त बेटी को प्यार जरदारी हाउस के बाहर जयाले मुश्तिल, कमर जमान काईरा और पुलिस एहलकारों की हाता पाई नैप टीम साबिक सदर को सियाह शेशों वाली गाड़ी में बिठा कर ले गए साबिक सदर का दो घंटे मेडिकल चेक अप आसिफ अली जरदारी को कल इहतसाब अदालत पेश किया जाएगा नैप टीम पंदरा रोज़ा रिमान की सदा करेगी रावल पिंडी के सेल नमबर दो में रखने का प्लान रेंचर्स की जाफी नफरी तायनाद जलाय के मताबक एस्टी की सहूलत भी पिशाएगी गिरफतारी से कबल आसिफ जरदारी की जरदारी हाॉस में वकला से मुशावरत साबिक सदर की अबूरी जमानत में पांच बार तोसी की गई 28 मार्ट से आज तक दो माँ बारा दिन जिमानत पर रहे माजी में नैप और उसके चेर्मेन पर तनकीद भी करते रहे पाइक अट करके नहीं हमको ठकार के ज़र जीट ले पुझे बोलने नहीं दिया I demand speaker and the deputy speaker resign from their posts production order के मतालबा किया मारते भी है और रोने नहीं देते ये हकुमत हमारा जम्हुरी हकुक पर हमले कर रहे है जर्दारी की गिरिफतारी जम्हुरियत पर हमला एहतसाब सियासी उतकाम करार बिलावल भुटो का कौमी असेमली में बोलने की जासत ना मिलने पर स्पीकर डेपटी स्पीकर से स्पीकों का मतालबा हुकुमत के राना अवाम का इख्तियार चाहते हैं पार्लिमेंट मुदत पूरी करे पीपी चेर्मेंट की प्रेश कॉंसेंट आप प्रिडेक्शन ऑर्डर कब देंगे प्रीपर्स पार्टी की प्रोडक्शन आर्डर के लिए स्पीकर को दर्खास शेहबाज शरीफ ने मुतालबे की हमायत कर दी मौमले से हकूमत का कोई तालुक नहीं वजीर दाखला का जबाब रिस्पेक्ट करते हैं जो वो जा इतिजाज कर रहे हैं लेकिन एस फर इस अधर हैं अगर आपको चांस दे रहा हूँ मैं खुद दे रहा हूं तो आप दो में जबूर कर रहे हैं कि मैं इजलास मुद्वी कर दूँ अगर ऐसा है तो ऐसे हैं मुझे आप तंकर रहे हूँ अगर मुझे एक्स्प्लिनेशन नहीं दे नहीं दी गई तो फिर बलावल भी मनी लांडरिंग पे तक्रीर नहीं करेगा फिर चोरों डॉकों लुटेरों करफ डिसानस्ट और स्लगेश डॉकों को इनके जनाजे निक भी की जाती है पहले बिलावल बोलेंगे यां शेख रशीद कौमेट सेमली में अनोखा मैस ज्याले ज़लाल में आ गए स्पीकर डाइस का घेराओ वार्निंग नजर अद्दास मैं नहीं बोलूँगा तो पीपी शेर्में भी नहीं बोलेंगे शेख रशीद पर हम डेपट शेरीफ साब आज क्रेडिट लेंगे इस गरिफटारी का क्योंकि आज जो गरिफटारी हुई है इसकी जो तफ्तीश का अगाज है वो 2015 में हुआ था अमावस की रात खत्म हो चुकी है अब इन्शाला आगे चांद की राते हैं सुरच की राते हैं बहुत शुक्रिया बहु पून लीग है रान हूँ शेयवाज शरीफ ने क्रेडिट क्यों नहीं लिया तफ्तीश तो उनकी हुकूमत ने शुरू की थी फवाज चोदरी का जवाब अब चांद चड़ेगा और दुनिया देखेगी एवान में इसहारे ख्याल गिरिफ्तारियों से नहीं डरते तुम कोशुश करके देख लो जयालो में डाल कर सिलेक्टिट रुकूमत जाइस नहीं हो चाहे की आसिफा भुतो का ठ्वीट साविक सदर को अवाम दुश्मन बजट से तवच्छो हटाने के लिए गिरिफ्तार किया गया मुल्क खान का मुताम का मुतामिल नहीं हो सकता मरियम आरंग से का रदे अमर आसिफ जर्दारी की गिरिफ्तारी जयाले सडकों पर आ गए लोहूर में नौ मकमात पर इहतजाच मेट्रो सर्विस मॉत्तल कराची में मुझाहरे लाड़काना और सक्कर में जबरदस्ती दुकाने बन करवा दी गए मुझतल डंडा बरदारों की तोड़ फोड हवाई फारे मनी लॉंडरिंग रम्दान सुगर मिल्स केप हम्जा शहवास के उबूरी जमानत की दर्खास पर कल लाहर हाई कोट में समाथ नैप टीम अडिशनल प्रोसीक्यूटर नैप के हमरा अदालत में पेश होगी मुल्की तारीख का एक और बड़ा स्केंडल बेनकाथ आई पीपीज के तीन सो अरब की मुबयना करप्शन नैप ने साबिक डीजी नैपरा सेद इनसाफ एहमद को गिरफतार कर लिया कल इतसाब अदालत में पेश किया जाएगा एक पिसादी सेवे पेश कोई भी हदा फासल ना हो सका पाकिस्तान को दिवालिया होने से बचाने के लिए मुश्किल पैसले ना गुपी कर्जों का हर्चम 2824 अरब रुपे डॉलर की कदर बढ़ने से कर्जों में 1221 अरब रुपे जाफा मचमुई तोर पर 163 अरब रुपे का कर्जा लिया गया मुश्यर खजाना अपीज शेख की प्रेस कांफरम्ड 31,000 अरब आखिरकार लिये गए और ये मुसलसल कई सालों से लिये गए आने वाले साल में तकरीबन 3,000 अरब जो है वो फक्त जो इसका सूध है वो देना पड़ेगा हमारी जो डॉलर कमाने की जो कैपैसिटी थी वो पिछले 10 साल में तकरीबन सिफर बढ़ी अक्तिसादी बोहरान से निमटने के लिए अवाम पर बोज़ डालने का प्लैन बजट कल पेशोगा बिजली, गैस, पेटरल, चीनी, तेल, घी, मसाले, टूथपेस मश्रूबात, तमबाकू और खात पर सेल्स टेक्स बढ़ाने की तजवीज टेक्टर पर सेल्स टेक्स 5 से 18 फीसद की जाने का इमकान टेक्स आमदन का हदफ 5,500 अरब रुपे मुकरर किया जाएगा 30 जून तक आपके पास वाक्त है कि अपने असासे, अपने बेनामी असासे बेनामी बेनामी बेंक अकाउंट्स बाहर पैसा पड़ा हुए इनको डेक्लेयर करें 30 जून के पास आपको ये मौकानी मिलेगा हमारी एजन्सीज कोई पास इन्फरमेशन है किस के पास बेनामी अकाउंट पड़े हैं बेनामी प्रॉपेटीज पड़े हैं ये कभी पहले हमारे पास नहीं थी 30 जून तक बेनामी असा से डेक्लेयर करने की स्कीम से पाइदा उठाएं वजीर आजम की अवाम से अपील तारीख गुजरने के बाद कारवाई का भी शारा सालाना चार हजार अरब टेक्स में से दो हजार अरब रुपेट कर्जों की किस्तों पर खर्ष इस रखम से मुल्ख नहीं चल सकता अमरान खान का पैखाँ पंजाब में किफाएद शेयारी अखराजात घटाने की तयारी वजीर आजम ने गेर तरक्याती बजट कम करने का हुकम दे दिया आहम इज्रास में इकदामात की मनजूरी गुजश्चता हुकूमत के खर्चे अवाम के सामने लाने की हिदायत इमरान खान को खैबर पखतून खा के बजट पर भी ब्रिफिंग बेरूने मुल्क से जाती स्वाल के लिए मुबाइल पॉन लाने की आयाशी भी महंगी बाहर से आने वाले हट सेट पर टेक्स लगानी की तश्वीज दो माह के लिए वतनाने बालों को छूट मिलने का हिंकान डॉलर फिर आउट अफ कंट्रोल इंटर बैंक में 2 रुपे 40 पैसे महंगा 151 में ट्रेड ओपन मार्कीट में कीमत 3 रुपे बढ़ गई स्टॉक मार्कीट में मंदी 100 इंडेक्स में 970 पॉइंट्स की कमी ओल पाकिस्तान वुकल आक्शन कमेटी ने 14 जून की हर्टाल की मुखालफत से दी मख़ूस तोले की वकालत बरदाश नहीं जिसके खिलाफ कारवाई हो रही है कानून के मताबक होने दें और देख रहे हैं दुनिया नेउस और मैं हूँ उमर दराज और मैं हूँ आमना सजाथ हेडलाइन सापने जानी यहाँ पर वक्त वेक ब्रेक का वल्कम बैक बलिचन का आगास करते हुए सबसे बड़ी खबर आपको देंगे मैगा मनी लॉंडरिंग केस में इसलामबाद हाई कोट से जमानत मुस्तरफ होने पर रासिफ अली जर्दारी को नाप ने जर्दारी हाउस से गिरिफतार कर लिया साबिक सदर को नाप हेड़कौर्टर जरावल पिंडी मुन्तकिल कर दिया गया है और कल इहतसाब अदालत से उनका जिस्मानी रिमान लिया जाएगा जबके उनकी हमशीरा फर्याल तालपूर के वारंट ना होने के बाइस उन्हें हिरासत में नहीं लिया गया सियासत के मैदान की सबसे बड़ी खबर साबिक सदर आसिफली जर्दारी मैगा मनी लॉंडरिंग स्कैंडल में गिरिफतार पर्याल तालपूर के वारंट जारी ना होने के बाइस उन्हें हिरासत में नहीं लिया गया इसलामाबाद हाई कोट से जमानत की दखास मुस्तरद होने के बाद नाप तीम सदर्दारी हाउस पहुंची तो वहां माजू पीपलस पार्टी के रहनुमाँने एहलकारों को रोकने की कोशश की तहम पीपल्स पार्टी के रहनुमा मुस्तफा नवास खोकर तीम को लेकर घर के अंदर चले गए नाप तीम को लॉन में बिठा दिया गया इस तोरा नासिफ अली सर्दारी वुकला से मुशावरत करते रहे शाम सवा पांच बज़े के करीब नाप की तीम में साबक सदर को गिरिफतार कर लिया नाप तीम उन्हें स्याज शीशों वाली गाड़ी में बिठा कर ले गई जर्दारी हाउस इस्लामबाद से बिलावल भुटो ने मुस्कुरा कर और आस्वा भुटो ने गले लगा कर वालित को रुखसत किया घर के बाहर पुलिस अहले कारों और पीपी राहनुमा कमर जमान कारा के दर्मियान हाथा पाई भी हुई जिस दौरान पीपी राहनुमा गिर गए शाम पांच पचकर 25 मिनट पर आसिफली जर्दारी को नेब हैटकौर्टर से रावल पिंडी मुन्तकिल किया गया जहां सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात किये गए थे साबिक सदर को मंगल को एहतसाब अदालत में पेश किया जाएगा जहां नाप तीम 15 रोजा रिमांट की स्तदा करेंगी जराय के मुताबक साबिक सदर को नाप रावल पिंडी के सेल नमबर डो में रखने का प्लान है जराय का दावा है कि उन्हें जेल में एसी की सहूलत भी दी जाएगी साबिक सदर की अबूरी जमानत में पांच बार तौसी की गई आसिफ अली जर्डारी 28 मार्च से अब तक दो माह 12 दिन अबूरी जमानत पर रहे साबिक सदर आसिफ अली जर्डारी को कल इहतसाब अदालत में पेश किया जाएगा जहाँ पर नैप की टीम उनके पंदरा रुजा जिसमानी रेमान की इस्तदा करेगी पोली क्लिनिक की मेडिकल टीम ने साबिक सदर आसिफ अरी जर्डारी का तिवी मौएना मुकमल कर लिया है तीन रुकनी डॉक्टर्स की टीम ने आसिफ जर्डारी को मुकमल तोर पर फिट करार दे दिया गया है आसिफ जर्डारी का बलड प्रेशर, शुगर और दिल की धड़कन नॉर्मल है इसी पर बात कर लेते हैं हमारे नुमाइंदे कमर मुनवर हमारे साथ माचुद है रिपोर्ट में उनको मेडिकली फिट करार दिया गया और इसमें ये कहा गया है कि साबिक सदर आसिफ जर्डारी का पल्स रेट, हार्ट बीट और इस तरह की कोई बिमारी उनको अभी मुझूद नहीं है इसी वज़ा से ये जो सर्टिफिकेट है पॉली क्लीनिक के जो मेडिकल बोर्ड है उन्होंने हैंड ओवर कर दिया है जो तफ्तीशी अफसरान है नैब के उनके जो काल अदालत में भी पेश किया जाएगा पौने गंटे तक यहां पर जो पिंडी जो नैब का दफ्तर है इसमें उनका चेक अप किया गया है बाकाइद तोर पर यहां पर एक सो पुलीस हैल कारों को जो आवा तायनात किया गया है और लाल मस्जिद के सामने जिस जगा यह नैब का पिंडी दफ्तर मुझूद है इसके सो बंदों की नफ्तरी तायना के साथ अनको मेडिकरी फिट करार दे दिया गया है कमरों बनावर शुक्री आपका बिलावल भुटो जड़डारी ने आसिफ ली जड़डारी की गिरिफतारी को चमहूरियत पर हमला चपके हितसाब को सियासी इंतकाम करार दे दिया है पाकिसान पीपस पार्टी के चेर्मन ने कौमी असम्बली में बोलने की अजास्त ना मिलने पर स्पीकर और डेपटी स्पीकर कोमी असम्बली से स्टीफे का मुतारबा किया है मुझे बोलने नहीं दिया I demand the speaker and the deputy speaker resign from their posts यह जो Nationalist Assembly के मेंबरान है यह आप के पूचे बेगेर arrest हुए है आप कानून कहता है, rules कहते है के आप से पूचा जाए production order के मतालबा किया मारते भी है और रोने नहीं देते यह हकूमत हमारा जुम्हुरी हकूक और हमारा इनसानी हकूक पे हमले कर रहे है आज फिर से हमारा right to a free trial was undermined जो judicial order था court का, ना नाब के पास था ना किसी ने लिखा था मगर वो पहुँचे यहां सदर जरदारी साथ को arrest करवाने के लिए हमने फासी घात में हमने जुके ने, हमने वम्दमाके के सामने जुके ने और किसी arrest के सामने जुके ने ने वाले थे जहां तक हकूमत हताने की बात है Pakistan People's Party ने हमेशा से यह we are the ones who always argue कि यह हक जो है यह सिर्फ और सिर्फ अवाम के साथ होना चाहिए जो कि अपने जुमूरी हक इस्तमाल करते हुए अपने हकूमत बनाए और हकूमत कराए Hi, it's Seyad Aashinaz here Thank you for watching Dunia News For more videos and updates Don't forget to click the subscribe button Keep watching Dunia News